तो दोस्तों छह साल की डेवलपमेंट के बाद में कंपनी ने अपनी mantis Orxa electric motorcycle launch कर दिया है। इस bike में हमें क्या कुछ speed देखने को मिलेगी, कितनी range होगी, क्या कुछ price में ये launch की गई है, सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में share करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सो गाइस, mantis Orxa एक बेंगलुरु बेस्ड electric bike बनाने वाली कंपनी है, जिनका पहला प्रोडक्ट mantis electric bike बनकर तैयार हो गया है। इन्होंने इस bike को आज से काफ़ी टाइम पहले शोकेस किया था, जिसमें कि इनकी bike में रिमूवेबल बैटरी का इस्तेमाल किया जा रहा था, बट अब ये bike बिल्कुल पूरी तरीके से चेंज हो गई है। इसमें थोड़ा सा डिजाइन भी चेंज कर दिया है, इसका जो वेट है वो भी कम हो गया है। रिमूवेबल बैटरी की जगह पर यहाँ पर फिक्स बैटरी कर दी गई है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसकी bike के डिजाइन की बात करें तो ये bike फुल्ली mantis से इंस्पायर होकर बनाई गई है। जैसे कि mantis के सिक्स लेग होते हैं, वैसे ही आपको इसमें डिजाइन देखने को मिलेगा। टोटल bike की चेसी एल्यूमिनियम की है। फ्रंट से इस bike का लुक बिल्कुल mantis की आइस की तरह लगेगा, जिसमें कि डुअल एलईडी विथ डीआरएल होने वाले हैं। 17 इंच के ट्यूबलेस टायर, जिसमें कि फ्रंट में 320 mm का डिस्क ब्रेक मिलेगा और रियर में 230 mm का डिस्क ब्रेक इसमें दिया गया है। सीट हाइट की बात करें तो यहाँ पर 815 mm की सीट हाइट है और 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस है। इसके अलावा इस bike की बैटरी को बिल्कुल सेंटर में प्लेस किया गया है, जिससे कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी बनी रहे और bike की राइडिंग पोजीशन थोड़ी अच्छी हो सके। वहीं इस bike की जो बैटरी है ना, उसको काफ़ी ज़्यादा लाइटर बनाया गया है अगर कंपेयर करें इस तरीके की और अदर bike से। इस bike का टोटल वेट यहाँ पर 182 केजी का है। नाउ अब इसकी बैटरी और मोटर कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने इसमें 8.9 किलोवाट आवर की बैटरी पैक का इस्तेमाल किया है। इसके अलावा इसमें एक सेंटर माउंट मोटर का इस्तेमाल किया गया है, जो कि बीएलडीसी मोटर है, जो कि 27 bhp and 93 newton metre का टॉर्क जनरेट करेगी। इसकी टॉप speed 135 किलोमीटर पर आवर की होने वाली है, जो कि 8.9 सेकंड में 0 टू 100 किलोमीटर की टॉप speed कैच कर लेगी। वहीं 8.9 किलोवाट आवर बैटरी पैक से ये bike 221 किलोमीटर की आईडीसी range निकाल कर देगी। तो यहाँ पर एक्चुअल range आप मानकर चलो कि 200 किलोमीटर से कम ही आपको देखने को मिलेगी। वहीं इस बैटरी को चार्ज करने के लिए कंपनी 1.3 किलोवाट का एक स्टैंडर्ड चार्जर देने वाली है bike के साथ में, जो कि इस bike को 0 टू 80% 5 आवर में चार्ज करेगा। इसके अलावा कंपनी 3.3 किलोवाट का चार्जर भी अलग से सेल करेगी, जो कि इस bike को 0 टू 80% 2.5 आवर में चार्ज कर देगा। इसके अलावा इस bike में 5 इंच का एक टीएफटी डिस्प्ले मिलने वाला है, जिसमें कि इनका खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, जो कि लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है। वहीं इसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, स्मार्टफोन कनेक्टिविटी से आप इसमें कॉल, मैसेज, नेविगेशन वगैरह कर सकेंगे। नाउ अब इसके ऑफर एंड price की बात करें तो कंपनी ने इस bike को 3.60 लाख रुपीस की price में launch किया है, जिसकी बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है और फर्स्ट 1000 कस्टमर के लिए अभी pre booking amount ten thousand rupees होने वाला है। उसके बाद में इस बुकिंग अमाउंट की कीमत 25 के हो जाएगी। तो ओवरऑल देखा जाए तो bike का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, फास्ट चार्जिंग आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी, बिल्ड क्वालिटी का भी कुछ कह नहीं सकते, बट इसकी बैटरी के अकॉर्डिंग इसकी जो range है ना, वो यहाँ पर मुझे थोड़ी कम लग रही है। वहीं price की बात करें तो india में इस टाइम पर सभी electric व्हीकल कुछ एक्स्ट्रा ही price में सेल किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से इसकी price भी यहाँ पर हाई हो रखी है। बाकी आप लोगों की क्या है राय इस bike के बारे में कमेंट करके जरूर से बताना। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे एक और इसी नई वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.